मुझार्ग के लिए कि कोनार्क में जो सुर्ज मंदिर रहा उसका हम लोग यो भी बचा हुआ भी अवसेस है उसको देखे देखने के वाद लगता है कि किस प्रकार जो समझे हमारे देश में जिसको हम लोगा स्थाप पिकला काते हैं आर्किटेक्ट्चर का वो बुलते हैं किस लेवल का था और किस प्रकार की ट सारा चीजों को करने के बाद इतना बड़ा भव्य वेक बना और यह अपने देश के लिए समझे बहुत ही गौरब की बात है और हमारा तो देश का इतिहासी गौरब साली रहा है और यहां करके और अच्छा लगा और जो जिस प्रकार का मिटिरियल देखे यूज है कोई प यह कंदिय करते हैं अगर आप देखिये तो जो चाहं ऑर जोला होती थी आज आपका सिमेंट है आज आज भ्लाई करते हैं उसमें अगर आप देखिए तो एक जगे हो दिखाए गया है कि उसका जो है लोहे से उनकी जुड़ाई हुई है तो लोहे का ज्योग है उसमें भी वॉक अट्टा था और जो लोहे की कॉलिटी है उसकी मिर्टेल्रिकल क्वालिटी है उक जो समझ आप it's तरह के जहां भी मैं लोहे की चीज़ों को देखता हूं तो मेरी इच्छा राती है और मैं ये साइसे नरोद करोंगा मैं फॉर्मल चित्थी उनको लिखोंगा कि इस पर कारके स्टील इसमें यूज़ोंगा है और अभी आप देख रहे हैं जो हमारे पास बाहर स्टील रखे हैं कि इसकी अज़ोंगा है अज आप देखे आप लोहे को लाते हैं कुछ घंटे बाहर मरख दीजिए ऑक्सियन जब आलता है तो उसमें भी जो हमारे हैं जो समझी है कि मिटलेर्ज की कॉलिटी थी निष्टी रही होगी तो हम लोगो उसको स्टेडी करना चाहिए और हमारा स्टील जो हम तो चाहेंगे कि इस परकार की स्टेडी होनी चाहिए जिसे कि आने वाले समय में तेखिए जो भी हमारी आगे और अची टेकनोलोजी पहले की जमाने जो हमारी टेकनोलोजी रही है उससे भी हमको स्टेड़ना चाहिए जिससे कि हम सब का लाव ले सकें और आगे आने वले समय में यो हमारा स्टील हो जो इस पात जो हमारा हो उसमें जो हमारी पुरानी चीजे थी उसका में अगर समाविस होता है जो नई तरुम से जो है वो इस तील और बहतर होगा